आसाम के स्थिती किस ने पादा की? क्यों पादा की? और इसलिए आसाम के लोगों के मन में विचार आना बहुत स्वाभाविक है अब हमें आसाम ऐसे ही रहना देना है कि आगे बढ़ता आसाम चाहिए हमें तेज गती से बढ़ता आसाम चाहिए कि नहीं चाहिए? विकास की नई हूँ चाहिए वाला आसाम चाहिए कि नहीं चाहिए? आसाम ऐसा हो जहां नौजवान को रोजगार हो ऐसा आसा आसाम चाहिए कि नहीं चाहिए? यहां के किसान, यहां के मद्दूर इन सब के लिए उज्वल भविश्य हो ऐसा आसाम चाहिए भाई और इसलिए आज दुनिया में चाहे वर्ल बैंक, चाहे आएम एप, चाहे कोई भी दुनिया की रेटिंग एजन्सी एक स्वर्से दुनिया में से एकी आवाज उठ रही है, कि दुनिया की बड़ी देशों की जो एकोनमी है, उसमें अगर सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाली एकोनमी है, तो उसका नाम हिंदुस्तान है तेज गती से आज हिंदुस्तान विकास की और आगे बढ़ रहा है, इतने कम समय में आज देश में, FDI में, Foreign Direct Investment में, 40 प्रतिशत की व्रुद्धिव हुई है भाई यो, 40 प्रतिशत पीशन, यह धन जो विदेश से आया है, यह धन जो विदेश से आने वाला है, वो किस काम आने वाला है, यहां उद्ध्योग लगेंगे, यहां इंफास्ट्रेक्टर बनेगा, और सबसे बड़ी बात, यहां के नौजवान को रोजगार मिलेगा, देश के नौजवान को रोजगार चाहिए, और इसलिए, हमारी सरकार, एक बात पर बहुत ध्यान केंद्रित करके आगे बढ़ रही है, और वो बात है, विकास विकास और विकास, एक ही मुद्दा विकास, हिंदुस्तान, उसका विकास संतुलित होना चाहिए, सिरफ भारत के पस्रीमी छोड़ पर विकास हो, मुंबई आगे बढ़ें, और गोहाटी पीछे रह जाएं, तो देश आगे बढ़ नहीं सकता है, मुंबई आगे बढ़ें, और आसाम पीछे छुड़ जाएं, तो देश आगे नहीं बढ़ सकता है,